So finally IBPS clerk 2021 की प्रीलिम्स एग्जाम का 19 दिसंबर का Shift 1 ओवर हो चुका है। तो जान लेते हैं Exam Analysis के बारे में कि एग्जाम का लेवल क्या रहा। तो सबसे पहले बता दूं कि ओवरऑल जो एग्जाम का लेवल था वो इजी टू मॉडरेट था, मोर साइड इजियर साइड था। और अगर इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो गुड अटेम्प्ट 19 से 23 माने जाएंगे। रीजनिंग एबिलिटी की बात करें तो गुड अटेम्प्ट 25 से 29 माने जाएंगे। और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करें तो गुड अटेम्प्ट 24 से 28 माने जाएंगे। ओवरऑल अगर आपको गुड अटेम्प्ट देखने हैं तो वो 68 से 76 के बीच में होने चाहिए, तो आपका अटेम्प्ट सही है माना जाएगा। अब बात कर लेते हैं सेक्शन वाइज कौन कौन से क्वेश्चन आए थे। तो सबसे पहले रीजनिंग एबिलिटी का सेक्शन देख लेते हैं। तो 15 मार्क के पजल्स एंड Seating Arrangement आए थे, 4 मार्क के अल्फा न्यूमेरिक सीरीज आए थे, 5 मार्क के सिलोग्स थे, 4 मार्क के इनइक्वालिटी थे, 3 मार्क के ब्लड रिलेशन थे और 4 मार्क के मिसलेनियस क्वेश्चन थे। और अगर मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में आपको एक टेबुलर डीआई पूछा था, 5 मार्क के क्वाड्रेटिक क्वेश्चन पूछे गए थे, 12 नंबर के सिंप्लीफिकेशन आए थे और 13 नंबर के अरिथमेटिक क्वेश्चन आए थे। और इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में 10 मार्क के रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन थे, 5 मार्क की क्लोज टेस्ट थी, 5 मार्क का एरर डिटेक्शन, 5 मार्क का वर्ड यूजेज और 5 मार्क का वर्ड रीअरेंजमेंट आया हुआ था। अगर आपको मेंस एग्जामिनेशन के लिए करंट अफेयर चाहिए तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा मेंस एग्जामिनेशन के लिए कौन सा करंट अफेयर बेस्ड रहेगा। उससे पहले मैं बता दूं, ये हमारा ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज है ibps guruji, अगर आपने इसको फॉलो नहीं किया तो इसको फॉलो कर लो। और अगर आपको daily latest pattern based puzzle चाहिए, पजल गुरुजी करके भी एक पेज है, दोनों पेज की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट वीडियोस की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं, अगर आप IBPS PO, SBI PO या फिर IBPS clerk की मेंस एग्जाम देने वाले हो तो आपको चाहिए रहेगा बेस्ट करंट अफेयर सोर्स। तो मैं आपको बता दूं, पूरे महीने के जंबल्ड करंट अफेयर को मैं एक ऑर्गेनाइज फॉर्मेट में, यानी इस वाले फॉर्मेट में रेडी करता हूं और आपको प्रोवाइड करता हूं, जिसकी मदद से आप उसको आसानी से पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और याद रख सकते हो। और ये करंट अफेयर नोट्स रिवीजन के लिए तो सबसे बेस्ट है। आप चाहो तो रिव्यू भी पढ़ सकते हो। Selected in PNB bank PO sir, आपका मटेरियल बहुत काम आया। I have been allotted Punjab and Sind bank, thanks a lot for GA. Sir hello sir, received 27.25 marks in GA, kudos to your help sir, a very great thanks for providing the notes sir, really amazing PDF. Sir मेरे 31 क्वेश्चन सही हो गए, बस 2 गलत हो गए, थैंक यू सो मच, आपके नोट्स बहुत काम आए। और भी कई सारे रिव्यूज है जो आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हो। और अगर आपका मन करे तो आप करंट अफेयर नोट्स खरीद सकते हो। एक महीने की प्राइस है रुपीज़ 49, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, लिंक विजिट करके करंट अफेयर नोट्स खरीद सकते हो। साथ में चल रहे कॉम्बो ऑफर का भी लाभ उठा सकते हो। फिलहाल इस करंट अफेयर नोट्स पे एक डिस्काउंट ऑनगोइंग है। अगर आप हमारे ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज ibps guruji को फॉलो कर लेते हो, टेलीग्राम चैनल ibps guruji को ज्वाइन कर लेते हो, सिंपली टेलीग्राम पे जाके ibps guruji सर्च के ज्वाइन कर लेना है। और यूट्यूब चैनल पे आप आ, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करो ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। ये तीनों टास्क करने के बाद आपको ये करंट अफेयर नोट्स एक महीने का रुपीज़ 49 की जगह केवल रुपीज़ 35 में मिल जाएगा। बट आपको पेमेंट यूपीआई आईडी पे करना रहेगा। UPI ID Patel Jigar 161@OKICICI, इस पर पेमेंट करने के बाद आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, वो आपको सेंड करना है टेलीग्राम के एडमिन को। जैसे ही टेलीग्राम के एडमिन को आ, आपका स्क्रीनशॉट मिल जाएगा, पेमेंट मिल जाएगा, वो आपको करंट अफेयर नोट्स प्रोवाइड कर देगा।
आप ये डायरेक्टली टेलीग्राम के एडमिन को भी बोल सकते हैं कि मुझे Current Affairs Notes खरीदना है, प्रोसीजर बता दीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो अपने मैक्सिमम दोस्तों तक, ताकि उनको भी इस वीडियो के बारे में, Exam Analysis के बारे में पता चले। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन प्रेस करो ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में और नेक्स्ट शिफ्ट वालों को ऑल द वेरी बेस्ट।